दोस्तो हमें सपोर्ट करने लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तो मेरे वीडियो के नोटिफिकेशन पाने के लिए इस बैल आइकन को भी क्लिक करें तो अलों जुस्तों कैसे हैं आप मैं हूँ एक सी टेक्निवेक्सर के एक और वीडियो में आपका स्वागत है कल रेडमी ने लॉंच कर दिया था रेडमी नोट 9 प्रो एंड नोट 9 प्रो मैक्स और दोनों स्मार्टफोन अच्छे हैं जिस प्राइस मैं प्रो मैक्स मुझे ज रेडमी 6 में कौन किसको कहा पर बीट करता है कंपरीजन करके देखेंगे पसंदा लागे में आपके शायर करना ने पसंदा है जो सब्सक्राइब स्कार्टेट रेडमी नोट नाइन प्रो और रेलमे 6 मैं रेडमी रेलमी बोलूँगा क्योंकि नेम्स में अक्सर थोड़ा कम कंफूजन होता है इसलिए सबसे पहले हम प्राइजिंग से चालू करेंगे क्यों मैंने कहा था कि उसका अपर वेरियंट थोड़ा सा महेंगा लगा क्योंकि रेडमी नोट नाइन प्रो में दो वेरियंट आये हैं पहला है चार जीवी चॉंसर जीवी एंड यहीं चार जीवी रेलमी 6 का 8GB 128GB वेरियंट मिल जाता है यह थोड़े प्राइजिंग में चेंजेस हैं इसलिए मैं कहा था कि रेडमी नोट 9 प्रो का जो अपर वेरियंट है उसको यह ख़़ार कम रखना चीए था तो अच्छी खासी प्राइजिंग कंपटिशन हो जाती चलिए प्राइजि जबकि रेडमी की बात करोगे तो इसमें सेंटर में दिया हुआ है दोनों में IPS के पैनल है अच्छी चीज़ दोनों फूल एच्टी प्लस के हैं रियल में 6 जो है दोस्तों 6.5 इंच के डिस्क लेके साथ होता है जबकि थोड़ा सा बड़ा 6.7 इंच का डिस्क आपको मिलता है रेडमी के स्मार्टफोन में दोनों में साइट में अपको प्रेंट साइड में आपको अपको रही वे स्थाटी का ziemUD है पॉलिकार्बोनेट है यहां पर बनों के अपने अट्वांटेशे performances दोनों में साइड माउंट ben सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आपको नाइंटी हर्ट का रिफरेश रिट शीए तो आप रियल में 6 की तरफ जा सकते हो जब कि अगर आपको गोरिला ग्लास फाइक प्रडुक्शन दोनों साइड चीए तो आप जा सकते हो डेड्मी अब आते हैं परफॉमेंस की तरफ तो परफॉमेंस दोनों में धमागे दर मिलते हैं जहां पे रेड्मी नोट 9 प्रो में आपको स्नेप ड्रेगन सेवेंट प्विंटी जी गाचिप सेट मिलता है जो कि अक्टा कोर का चिप सेट है एंड एट अन्य बैटरी एफिशेंस से आ समाल का को परफॉमेंस देंगे दोस्तों एंड अड्रीनो 618 के साथ आता है यानि गेमिंग ग्राफिक्स मक्खन की तरह चलेगा अल्ट्रा पे खेल सकते हो पब जी लेकिन आप एच्टीर पे नहीं सकते एक्स्रीम पे नहीं सकते इसके बाद एंड्रोइड 10 के उपर आता ह जो कि MIUI 11 के साथ आता है यानि स्ट्रीम लाइंड है अच्छा है कोई प्रॉब्लम नहीं है स्कोर जो है 240-250,000 के आसपास जाता है अंदुदू का एंड अच्छा चिपसेट है बहुत ही efficient है यानि हर सेग्मेंट में ये काम अच्छी तरह कर लेता है इसके बद लिए अगर से 2.05 GHz में है चार कोस 2 GHz पर क्लॉग है जो 2.05 वाले हैं कोटेक्स A76 वाले कोस है और जो 2 GHz वाले हैं दोस्तों वह आपको कोटेक्स A55 वाले बैटरी एफिशन से वाले कोस है माली G76 MC4 का GP वाता है जो कि गेमिंग ग्राफिक मखन की तरह चला लेगा PUBG खेलते हो किसी भी स सकते हैं कोई प्रॉब्लम ने आएगा तो गेमिंग के मामले में ज्यादा बेटर है सेवें ट्विंटी जी के महँगा लेकिन आपको एफिशेंट प्रॉसस अच्छी है तो आप सेवें ट्रेंटी की तरफ देख सकते हो दैन उसके बाद बात करें इसमें आपको एंडॉइ या नहीं रियल्मी 6 की तरफ जबकि आपको एक एफिशेंट चिपसेट चीए पावर के साथ और नैविक के सपोर्ट के साथ जो इंडिया का खुद का नैविगेशन सिस्टम है दोस्तों तो आप जा सकते हो 720G के साथ यानि आप जा सकते हो Redmi Note 9 Pro की तरह दोस्तों अब आते ह पिक्सल के दोनों मैक्रो लेंस और अच्छी चीज़े वहां साइड में कर देते हैं अब आते हैं मेन सेंसर में तो 48 में आपिक्सल का GM2 का सेंसर आपको मिलता है Redmi Note 9 Pro में जो की नया है पहले GM1 आता था GM2 आ रहा है इसका अपाचार F1.8 का है 4K वीडियो रिकॉर्डिंग व आपको Realme 6 में 4K वीडियो रिकॉर्डिंग नहीं मिलता देन इसके बाद फ्रंट कैमरा में आओगे तो दोनों में आपको 16 में आपिक्सल के कैमरास मिलते हैं जिसका अपाचार F2.0 का है वहां से आप 1080 रिडियो निकाल सकते हो रियर साइड पर दोनों में फ्लेश है फ्र अब बात करते हैं बैटरी डिपार्टमेंट की बैटरी की बात करें तो बड़ी बैटरी मिलती है आपको रेडमी के फोन में 5020 एमेज की बैटरी जबकि 4300 एमेज की इनफ बैटरी मैं कहूंगा यह भी बड़ी है मिलती है Realme 6 में अब इसके अलामात दोनों में टाइप सी क अब आते हैं सेंसर्स की तरफ तो अगर आपको नविक ची अगर बहुत इंडियन होने पर प्राउड गरते हो एडवांस भी है यह इनिक प्राउड की बात नहीं है एडवांस भी है अगर आप GPS ग्लोनस या फिर बाइदू से कंपेर करोगे तो उनसे बहुत जादा एडवांस है 10 मीटर तक का रेंज तक जाता है वो लेकिन इसका इशू यह है कि यह सिर्फ इंडिया में और आसपास क पर कुछ लोकेशन को ही वो कर पाता है बाहर नहीं है पॉसिवल है कि नेक्स कुछ टाइम में बाहर भी मिल जाएगा लेकिन ज्यादा एडवांस बाकी सबसे ध्यान देना आपको नवी का सपोर्ड मिलता है किसमे 720G यानि Redmi Note 9 Pro में जो कि आपको Realme में नहीं मिलता इसके लि सब्सक्राइब सारी चीजें आलमोस्स सेम हैं आपको दोनों में साइड मांटेर फिंगर पेस्काम मिलता है दोनों में आपको रेडमी नोट 9 pro में दो और सेंसर है नोटिफिक्शन लाइट और दूसरा है आयर ब्लास्टर ये मिलता है जो कि आपको Realme में नहीं मिलता तो न में नहीं मिलता दोस्तों अब आते हैं तो दोनों में आपको मिलता है कोई शुज नहीं है 256 बढ़ा सकते हो रेडमी नोट नाइन प्रो को एन वेरियंट तो अलड़ी हम बात कर चुकी है कि प्राइजिंग थोड़ा सा चीपर है बेस वाले का नहीं बाकी सब का रियल में 6 में जबकि रेडमी नोट 9 प्रो जो है वो बेस तो दुनों का सेम ही है 4GB 64GB 13,000 में याते हैं लेकिन इसका 6GB 128GB जो कि 16,000 का आत है और 16,000 में अगर रियल में जाओगे तो वहाँ पर 8GB 128GB मिल जाता है यानि 2GB एक्स्ट्रा रेम मिलेगा वहाँ पर 6GB 128GB 1000 चीपर है यानि 15,000 में नोटिफिकेशन लाइट चीए और आयर ब्लास्टर का सपोर्ट चीए तो आप जा सकते हो Redmi Note 9 Pro की तरफ जबकि अगर आपको 90Hz का डिस्ले चीए गेमिंग थोड़ी अच्छी चीए दोस्तों 64GB में आप इक से लाग है हमर अची हो 30GB का चार्ज चार्ज चीए तो आर रियल म 6 में कुछ अच्छी चीजें हैं यह निकराओं कि खराब हैं लेकिन ज्यादा अच्छी चीजें आपको Redmi Note 9 Pro में मिलेंगे उसके लिए आपको थोड़ा ज्यादा पेवी करना पड़ेगा अगर आप हाई अर्वी रेंड लेते हो तो डिपेंड करता है कौन सा आप ले सकते ह को जो लेना चाहो वो देख सकते हो इसी सबसे देख लें जो आपके प्राइवर्टीज होंगे उससे साथ से चेक कर सकते हो कैसा लगा वीडियो जुरू बताइए पसंदा लाइके मेंटों शेयर कर दीजिए नहीं पसंदा डिस्लाइक कीजिए मुझे बताए कि निपसंद